Hi everyone, this is Yugansh. आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे यार interest rate आपको savings acount में कैसे ज़्यादा मिल सकता है। अगर आज की डेट में देखा जाए, जो भी आपका bank account है, जहाँ भी जिस भी कमर्शियल बैंक में है, आप एस बी आई ले लो, एच डी एफ सी ले लो, पी एन बी ले लो, बैंक ऑफ बड़ौदा, कोटक महिंद्रा, इतने सारे बैंक हैं। Majority of the banks, majority भी क्या है, सब बैंक्स में आपको interest rate आज की डेट में कितना मिलता है अपने saving acount में? ढाई से चार प्रतिशत, चार, चार, साढ़े चार प्रतिशत मिलता होगा मैक्सिमम। ठीक है, आपको ढाई is the starting rate, two point five percent से लेके आपका, अ, चार, साढ़े चार परसेंट तक आपको interest rate मिलता है। ठीक है, बट ये interest rate जो है, एक, अ, अगर आप इन्फ्लेशन भी देखोगे पिछले बीस साल की, पिछले बीस साल छोड़ो यार, पिछले आप पाँच साल ले लो, अगर कोरोना भी हटा दो, पिछले पाँच साल भी अगर हम ले लेंगे तो हमारी इन्फ्लेशन थी करीब करीब चार परसेंट की, और अगर पिछले बीस साल का लेंगे तो इन्फ्लेशन थी हमारी छः से सात परसेंट के बीच में। अब हमें ये चीज़ समझनी ज़रूरी है कि ये तो सरकारी आंकड़े हैं, बट इन्फ्लेशन अगर देखा जाए, इन्फ्लेशन सिर्फ दाल चीनी चावल इन सब चीज़ों से की नहीं देखी जाती है, आपका इन्फ्लेशन एक लाइफस्टाइल भी होता है। आज से नब्बे साल, आज से, आज से उन्नीस सौ नब्बे में अगर हम देखा जाए, तीस बीस साल पहले, तब लोग फ़ोन इतना नहीं यूज़ करते थे। आज की डेट में सबके पास फ़ोन है यार। आज से थोड़े टाइम पहले देखो, जितना मेरे को याद है, आज से आठ एक साल पहले शायद एक फ़ोन आया था, आठ साल तो नहीं, चार पाँच छः, छः सात साल तो हो ही गए होंगे I think. एक सैमसंग का एस टू एस थ्री करके फ़ोन आता था, उस टाइम वो आता था बाईस पच्चीस हज़ार का फ्लैगशिप डिवाइस। एंड वो फ़ोन रखना यार एक अलग ही, मतलब एक महंगा फ़ोन की कैटेगरी में आता था वो phone. But today we all know the scenario. उस टाइम पे पाँच छः हज़ार रुपये से एंड्रॉयड की स्टार्टिंग हो जाती थी अच्छे फ़ोन की। बट आज की डेट में अगर आप एक नॉर्मल फ़ोन भी लेना चाहते हो तो आपके बीस हज़ार रुपये तो कहीं नहीं गए, है ना। तो उस हिसाब से अगर इन्फ्लेशन देखा जाए तो आ, मतलब हम सबके लिए इन्फ्लेशन अलग अलग होगा as per our requirements, but it's definitely more than ten percent, six percent, whatever the government is projecting. तो जितना भी सरकार बता रही है उससे तो ज़्यादा ही इन्फ्लेशन है। तो savings acount में जो पैसा है, पहली बात तो इन्फ्लेशन बीट कर ही नहीं सकता, वो तो पॉइंट है ही नहीं डिस्कस करने का, वो चीज़ हम सबको क्लियर होनी चाहिए पहले से ही। तो अगर saving acount हमारा इतना भी नहीं कर रहा तो हम उसका interest rate जो हमारे पास तीन परसेंट चार परसेंट interest rate आ रहा है उसको हम कैसे बढ़ा सकते हैं। तो there is something called auto sweep. ये शायद आपने कभी सुना नहीं होगा, और ये चीज़ एक ऐसी चीज़ है जो बैंक भी आपको नहीं बताते हैं कि, अ, वैसे तो बैंक आपको बहुत सारी पॉलिसीज़ बेचते हैं, क्रेडिट कार्ड्स बेचते हैं, बट ये चीज़ है जो बैंक आपको नहीं बताता है। तो ऑटो स्वीप अगर आसान शब्दों में समझाया जाए तो ऑटो स्वीप फैसिलिटी हर बैंक में होती है। इसमें आपको एक मिनिमम अमाउंट अपने जो भी आपका करंट और saving acount है उसमें रखना होता है, और उसके बाद रिमेनिंग अकाउंट का आप FD करवा सकते हो। बट यहाँ पे कुछ चीज़ें समझने की हैं। It's not similar to your regular FD जो आप नॉर्मल एक Fixed Deposit कराते हो, ये चीज़ उससे अलग है।
तो पहली बात तो आपको इसमें एक मिनिमम थ्रेशोल्ड अमाउंट जो होता है वो बैंक सेट करके देता है आपको कि पाँच हज़ार, दस हज़ार, पचास हज़ार जो भी है हर बैंक के लिए अलग होता है, वो बैंक सेट कर देता है कि इतना मिनिमम अकाउंट, इतना मिनिमम अमाउंट तो आपके वहाँ पे बैंक में रहेगा ही रहेगा, ठीक है। उसके बाद आता है कि आपका जितना भी बैंक बैलेंस हो गया, let's say कि मेरे अगर बैंक में मैंने खुद से सेट कर दिया, आप खुद से सेट कर सकते हो कि मेरे को मिनिमम बैलेंस कितना रखना है, मैंने सेट कर दिया कि यार मेरे को पचास हज़ार रुपये अपने बैंक में चाहिए, ठीक है। उसके बाद मैंने ऑटो स्वीप फैसिलिटी जब ऑन एक्टिवेट कराई तब मैंने कहा पचास हज़ार तो मेरे बैंक में रहेंगे, उससे ऊपर जो भी होगा उसकी FD हो जाएगी। तो अब FD भी ना ऐसे नहीं होता कि पचास हज़ार रुपये से ऊपर मेरे अकाउंट में है मान लो बानवे हज़ार तीन सौ तिरपन रुपये जितने भी हो गए तो उतने रुपए हैं तो उसकी FD नहीं हो जाएगी। ये मल्टीपल्स में होता है, हज़ार के मल्टीपल में, पाँच हज़ार के मल्टीपल में, सब बैंक का अपना अपना डिफाइंड है, ठीक है। तो अगर मेरे अकाउंट में पचास हज़ार रुपये हैं, उसके बाद सौ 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 रुपये आते गए, तो जैसे ही वो इक्यावन हज़ार रुपये हो गए ना, जो हज़ार रुपये वो अपने आप FD में चले जाएंगे, ठीक है। ये चीज़ हमको समझ आती है ना। दूसरी चीज़, हमने देख लिया कि मेरे अकाउंट में पचास हज़ार रुपये, मैंने खुद से डिफाइन कर दिया कि मेरे को अपने अकाउंट में पचास मिनिमम रखना ही रखना है, उसके ऊपर का जो भी होगा वो FD में चला जाएगा, ठीक है। साठ हज़ार थे मान लो, सत्तर हज़ार रुपये थे, चलो सत्तर हज़ार रुपये का एग्जाम्पल लेते हैं। हमने कहा कि पचास मेरे अकाउंट में रहेंगे, बीस हज़ार जो होगा, बीस हज़ार वो आपका FD में चला गया, ठीक है। अब वो बीस हज़ार पे आपको FD के हिसाब से इंटरेस्ट रेट मिलेगा, जो आपको पचास हज़ार है उस पर आपको क्या मिलेगा, वही तीन चार परसेंट जो भी आपका रेगुलर मिलता है। तो ये जो पैसा है FD वाला, ये तो वहाँ पे है ही सेफ आपका, है ना। अब मान लो आपको दस हज़ार रुपये और कहीं से आ गए, मेरे अकाउंट में यार अस्सी हो गए टोटल, तो दस हज़ार जो थे पचास के ऊपर के वो भी FD में चले जाएंगे, टोटल आपका तीस हज़ार रुपये FD में आ गया। तो जिस भी हिसाब से आपकी ट्रांजेक्शन होती रहेंगी उस हिसाब से FD में चेंजेस आते रहेंगे। तो अब सवाल उठता है कि हम लोग नॉर्मल FD क्यों ना करा लें, जो आपकी रेगुलर FD होती है हम उसी को करा लेते हैं यार, जब इतना जब हमारा पैसा वहीं पे जा ही रहा है, है ना। तो बट इसमें क्या होता है कि पहली बात तो आप जो होता है मिनिमम FD छः महीने की होती है आपकी रेगुलर वाली, इसमें आपका मिनिमम टाइम पीरियड किसी बैंक के लिए पंद्रह दिन है, किसी के लिए तीस है, किसी के लिए पैंतालीस दिन भी है, तो हर बैंक का अलग अलग है। तो इसमें मिनिमम आपका जो टाइम पीरियड है ना, होल्डिंग पीरियड, वो बहुत छोटा है। दूसरी चीज़, there is something called as reverse sweep. Auto sweep था जहाँ पे आपका पैसा अपना कटता था और चला जाता था। रिवर्स स्वीप में क्या होता है, रिवर्स स्वीप is basically अगर आपको पैसा चाहिए, मेरे अकाउंट में पचास हज़ार रुपये है, ठीक है, बीस हज़ार मैंने तीस हज़ार रुपये FD में डाल दिए, मतलब जो भी ऑटो स्वीप था उसमें डाल दिए, ठीक है। इसमें क्या होगा, मेरे को मान लो चाहिए साठ हज़ार रुपये यार, कुछ कुछ भी इमरजेंसी आ गई मान लो साठ हज़ार रुपये चाहिए मेरे को। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं वो पैसा निकाल सकता हूँ। मैच्योरिटी पीरियड भी होता है ना इसमें आपको कम होता है, एक साल पाँच साल का आप मैच्योरिटी पीरियड जो भी बैंक भी डिफाइन करते हो और आप भी डिफाइन कर सकते हो, ठीक। तो इसमें क्या होगा, आपको एक परसेंट की पेनल्टी लगेगी अगर आप मैच्योरिटी पीरियड से पहले पैसा निकाल रहे हो। अब पेनल्टी भी समझो, पेनल्टी कैसे लगेगी। जैसे मैंने FD कराई एक साल की, ठीक है, एक साल का मेरा ऑटो स्वीप हो रखा है, वो लॉक इन पीरियड एक साल का है, बट अब मेरे को ज़रूरत पड़ गई साठ हज़ार रुपये की, तो मेरे को पचास हज़ार तो मेरे पास है ही सेविंग्स में, मेरे को दस हज़ार यहाँ से लाके यहाँ पे ऐड कर रहे हैं, है ना। तो अभी जो दस हज़ार रुपये आएंगे इस पर एक परसेंट की जो पेनल्टी लगेगी वो ऐसे लगेगी, इस पर मान लो मेरे को Interest rate मिल रहा था सात परसेंट का, ठीक है, सात परसेंट की जगह मेरे को छः परसेंट मिलेगा। तो Interest rate तो मेरे को, इंटरेस्ट तो मेरे को मिल रहा है, बट एक परसेंट कम मिलेगा। क्यों? क्योंकि वो एक परसेंट जो था टोटल जितना भी एक परसेंट बनेगा वो आपका पेनल्टी में चला जाएगा। और अब पैसा निकालने के भी ना दो तरीके होते हैं, एक आपका होता है LIFO, L I F O, last in first out, और दूसरा होता है आपका FIFO, first in first out. ये आपने कहीं ना कहीं शायद स्कूल वगैरह में, कॉलेज वगैरह में शायद कहीं पढ़ा हो, कहीं देखा हो। तो इसका मतलब क्या होता है, last in last, last in first out का, जो सबसे लास्ट में गया वो सबसे पहले आ जाएगा, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट पहले गया पहले बाहर आ जाएगा। तो आप जब पैसा निकाल रहे हो, मान लो यार एक जनवरी को मैंने पैसा डाला, ठीक है, दो, एक फरवरी को पैसा डाला, एक मार्च को पैसा डाला, अब एट the and मेरे को पंद्रह मार्च को चाहिए पैसा। तो अब जो एक जनवरी को पैसा डाला था वो निकालूं या फिर जो मार्च में डाला था वो वाला पैसा निकालूं, तो किसमें मेरे को ज़्यादा गेन होगा। अब गेन की बात आ जाती है ना, तो जो फर्स्ट वाला आपने डाला था, जो आपने जनवरी में डाला था यार, इसमें प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम नहीं बट इसके साथ क्या है कि इसमें मेरे को Interest rate ज़्यादा मिला हुआ है, ये तब से चल रहा है, है ना, जनवरी का इंटरेस्ट, फरवरी का, मार्च का, जो भी है, बट मार्च में जो डाला है मैंने उस पर मेरे को Interest rate कम, इंटरेस्ट अभी तक कम चढ़ा है। तो मैं क्या करूँगा, इसमें मार्च वाला पैसा निकाल लूँगा। You have this option, आप चूज कर सकते हो कि यार मेरे को ये वाला पैसा निकाल लेना है, ठीक है। So we what will be opting for, will be opting for LIFO, last in first out, ठीक है, ये चीज़ हो गई। अब दूसरी चीज़ क्या होती है, दूसरी चीज़ होती है यार कि अगर मान लो मेरे को ऐसे दो साल का मैंने लॉक इन पीरियड रखा कि मेरा मैच्योरिटी पीरियड है दो साल का, बट एक साल बाद मेरे को लगता है कि नहीं नहीं मेरे को तो यार अपना पूरा पैसा वापस चाहिए, मेरे को गाड़ी लेनी है, कुछ भी है, मेरे को पूरा वापस पैसा अपना चाहिए। तो मैंने सोचा कि सबको ऑटो स्वीप को जो भी है बंद करवाओ। तो इसमें जब आपका प्री क्लोजर जब आप कराते हो तो आपको पेनल्टी देनी पड़ती है पॉइंट फाइव से एक परसेंट, जो भी आपका टोटल इंटरेस्ट है जो भी बनेगा उसके ऊपर आपको पॉइंट फाइव से लेके एक प्रतिशत तक का आपको देना पड़ सकता है, डिपेंडिंग ऑन the bank, सबका अलग अलग है, but penalty will be there for sure, ठीक है। ये चीज़ आप चेक कर सकते हो अपने बैंक के साथ। इसमें हमें एक और चीज़ समझने वाली बात है, सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट दोनों चीज़ों के बारे में मैं एक अलग वीडियो बना चुका हूँ, लिंक आई बटन में या कहीं ना कहीं डिस्क्रिप्शन में आ ही जाएगा। तो इसमें आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी, जो आपकी ये ऑटो स्वीप वाली फैसिलिटी होती है, some banks, not all banks, सभी बैंक ये चीज़ नहीं करते, बट कुछ कुछ बैंक आपको ऑटो स्वीप वाली FD पे सिंपल इंटरेस्ट देंगे।
बट जो आपकी दूसरी FD होती है, जो आपकी नॉर्मल Fixed Deposit होता है, उसमें आपको कंपाउंडिंग इंटरेस्ट मिलता है। हम दोनों, हम हम लोगों को डिफरेंस पता है दोनों चीज़ों में, राइट। तो ये भी चीज़ आपको चेक करनी पड़ेगी अपने बैंक के साथ कि आपको उसमें कंपाउंड इंटरेस्ट मिल रहा है सिंपल इंटरेस्ट, ये चीज़ हो गई। एक और चीज़, जो भी आपका इनकम होगा, जो भी आप गेन करोगे, कैपिटल गेन होगा जो भी आपको, आपका टैक्सेबल होगा, ठीक है। तो टैक्सेबल आपका नॉर्मल FD में भी होता है और इसमें भी रहेगा, राइट। तो ये कुछ चीज़ें होती है ऑटो स्वीप। अब आप इस चीज़ को एक्टिवेट कैसे करा सकते हो? कुछ बैंक इसके लिए ऑनलाइन फैसिलिटी भी देते हैं, कुछ बैंक के लिए आपको जाके ब्रांच में बोलना पड़ेगा कि भाई साहब मेरे को ऑटो स्वीप की फैसिलिटी चाहिए, और उनको बोलो कि आपको एक बार समझा दें और क्या क्या कैसे प्रोसीजर है, वो आप वहाँ पे चीज़ कर सकते हो फॉर्म वगैरह देके, राइट। तो ऑटो स्वीप इज समथिंग कि आपको अगर लगता है कि यार मेरे पास इतना पैसा है, ये पैसा मेरा अनयूज्ड है, तो शायद एक साल के लिए जिस भी हिसाब से मैं इसको ऑटो स्वीप के लिए डाल सकता हूँ, तो वो चीज़ आप कर सकते हो। So this was all about this video and thank you so much for watching this video. Make sure to hit the like button, drop your questions in the comment. मेरे को बताओ जो भी तुम्हारे डाउट्स हैं, I'll be creating videos on that. I'll, I'll make sure I'll, I'll answer every questions. And make sure to hit the like button, subscribe button and the bell icon. Thank you so much for watching this video once again and I'll see you in the next one. तब तक के लिए नमस्कार, bye bye, take care.